हेलो गाइस, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Haemophilia और colour blindness के बारे में। एक्स लिंक्ड रिसेसिव एंड दोनों के दोनों डिसऑर्डर्स ये, और क्रिस क्रॉस पैटर्न को फॉलो करते हैं ट्रांसमिशन के लिए। क्या होता है क्रिस क्रॉस और इसके अलावा और कौन-कौन से पैटर्न होते हैं वो भी देखेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट, लास्ट में वीडियो के हम क्वेश्चन प्रैक्टिस भी करेंगे जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, तो पूरी वीडियो देखना और इसके बाद में कंसेप्ट आपका फुल सॉलिड हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर मैं सबसे पहले बात करता हूं Haemophilia की, तो Haemophilia जो है ये एक्चुअल में एक ऐसी डिजीज़ है जिसके अंदर ब्लड क्लॉट प्रॉपरली नहीं होता, यानी जो कैस्केड प्रोसेस है। What is cascade process? Cascade process वो प्रोसेस है जिसके थ्रू ब्लड की क्लॉटिंग होती है। इस कैस्केड प्रोसेस को करवाने के लिए होते हैं क्लोटिंग फैक्टर्स, और ये क्लोटिंग फैक्टर्स 13 होते हैं नंबर में, और इन फैक्टर्स में से अगर कोई फैक्टर मिसिंग हो जाए तो फिर ये कैस्केड प्रोसेस प्रॉपरली नहीं हो पाती और ब्लड क्लोटिंग प्रॉपरली नहीं हो पाती। एज ए रिजल्ट क्या हो जाता है, Haemophilia हो जाता है। तो ब्लड क्लोटिंग जो है यहाँ पे नहीं हो पाएगी। ब्लीडर्स डिजीज भी हम इसे बोलते हैं क्योंकि इसमें बहुत सारी ब्लीडिंग होती है। Haemophilia के बारे में दो तीन बातें आपको जो जान के रखनी है वो ये है कि Haemophilia के कई टाइप हैं, जैसे haemophilia A, haemophilia B, haemophilia C, जिनमें से ए और जो ये बी है ना, सिर्फ यही एक्स लिंक्ड है और ये रिसेसिवनेस को फॉलो करते हैं, तो रिसेसिव है, एक्स लिंक्ड रिसेसिव। इंपॉर्टेंट बात, Haemophilia बी जो है वो होती है बच्चे, एक क्लोटिंग फैक्टर है नाइन्थ, जिसका नाम है क्रिसमस फैक्टर। ये फैक्टर जब मिस होता है तब Haemophilia हमें देखने को मिलती है, और इस वजह से Haemophilia बी को हम क्रिसमस डिजीज भी बोल देते हैं या फिर क्रिसमस Haemophilia भी बोल देते हैं। एनसीईआरटी में एक जगह छोटी सी बात ये दे रखी है कि क्वीन विक्टोरिया, जो क्वीन विक्टोरिया है यूके की, वो अपनी फैमिली में एज ए Carrier थी Haemophilia की। तो ये Carrier क्या होता है? देखो, Haemophilia के अंदर बेसिकली तीन टाइप के इंडिविजुअल तुम्हें देखने को मिलेंगे। अगर मैं बात करता हूं एक्स एक्स, अच्छा मैं एक्स एच इससे डिनोट करूंगा हीमोफिलिक जीन को, यानी ऐसा जीन जो Haemophilia करवाता है। हीमोफिलिक जीन में एक्स की पावर एच ऐसे डिनोट करूंगा। तो एक्स एक्स Normal, female, X Y normal male. X H X, क्योंकि ये रिसेसिवनेस को फॉलो करता है इस वजह से ये वाली एलील अपने आप को शो नहीं करेगी, है ना, क्योंकि ये जो है एलील ये बेसिकली क्या है, ये रिसेसिव है, तभी तो हम इसे एक्स लिंक्ड रिसेसिव बोलते हैं। ये जो इंडिविजुअल है ये फीमेल होगी और ये खुद अफेक्टेड नहीं है, लेकिन ये नेक्स्ट जनरेशन में इस एलील को जरूर पास करती है, तो इस वजह से ये Carrier है। This is carrier female, और खुद ये क्या होगी, अनअफेक्टेड होगी। This point is very important. और अगर कंडीशन बनती है एक्स एच एक्स एच की, तो जाहिर सी बात है कि अफेक्टेड फीमेल। अगर मेल में मैं बात करूं एक्स एच वाई, ये होगा अफेक्टेड मेल। मेल में एक बात नोटिस करिए कि सिर्फ एक ही एलील है ये, दूसरा ये वाई क्रोमोसोम है। ऐसी कंडीशन को हम बोलते हैं हेमीजाइगस कंडीशन। तो हेमीजाइगस कंडीशन बनने की वजह से मेल जो है वो एक एलील होने के बावजूद भी क्या हो जाता है, अफेक्टेड हो जाता है। दैट्स वाई इंपॉर्टेंट पॉइंट कि फीमेल के अंदर हमें ये डिजीज कम देखने को मिलती है। जो भी एक्स लिंक्ड रिसेसिव डिजीज होती हैं फीमेल के अंदर हमें कम देखने को मिलती है पॉपुलेशन में, और मेल के अंदर हमें ज़्यादा देखने को मिलती है। एनसीईआरटी में इसके रिलेटेड एक डाटा भी दे रखा है, कुछ परसेंटेज में बात कर रखी है कि भाई मेल में एट परसेंट के आसपास होते हैं, इसमें ज़ीरो पॉइंट समथिंग कुछ होता है। उसका रीज़न क्या है कि मेल के अंदर हेमीजाइगस कंडीशन बनने की वजह से ये हर बार शो करता है, जबकि फीमेल में ये Carrier के तौर पे भी हो सकता है, क्योंकि Carrier अनअफेक्टेड है तो पता नहीं चलता। और इस एक फिनोमिना की वजह से फीमेल में ज़्यादा, सॉरी मेल में ज़्यादा अमाउंट में इंडिविजुअल जो हैं वो अफेक्टेड होते हैं फीमेल के कंपैरिजन में। दूसरी बात कर लेते हैं colour blindness की। तो colour blindness एक ऐसी डिजीज़ है जिसके अंदर कलर नहीं दिखते, और ज़्यादातर जो कलर नहीं दिखते या फिर जो प्रॉब्लम आती है पहचानने में वो रेड और ग्रीन में आती है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि इन्हें कुछ नहीं दिखता। बेसिकली होता क्या है कि बाकी सारे कलर जितने भी हैं हम विबग्योर जो पढ़ते हैं वो प्रॉपरली दिखते हैं, बस रेड वाले कलर ब्लाइंड पीपल को क्या नज़र नहीं आएगा, रेड कलर ग्रे नज़र आएगा।
और ग्रीन वालों को ग्रीन कलर ग्रे नजर आएगा। और वैसे भी colour blindness के जो है ग्रेड्स होते हैं काफ़ी सारे। ग्रेड मतलब जैसे रेड कलर के काफ़ी सारे शेड्स होते हैं ना, तो कौन सा शेड उसे समझ आ रहा है और कौन सा नहीं आ रहा, उसके बेसिस पे अलग अलग ग्रेड होते हैं Haemophilia के पेशेंट के। अगर पर्सन को रेड कलर की colour blindness है तो इस कंडीशन को हम बोलते हैं प्रोटोनोपिया। इस कंडीशन को हम बोलते हैं प्रोटो प्रोटानोपिया। और ग्रीन कलर को देखने में अगर परेशानी होती है तो इस कंडीशन को हम बोलते हैं ड्यूटेरोनोपिया। क्या ये इंपॉर्टेंट है? नहीं, इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, बट कहीं पे अगर मॉड्यूल वगैरह आप देख रहे हो, आकाश एलन वगैरह, तो उसमें मिल सकते हैं ये, उसमें पूछा जा सकता है। इसमें भी जो मैं इंडिविजुअल है उसको अलग अलग तरीके से दिखा सकता हूँ। जो जीन मैं दिखाऊंगा कलर ब्लाइंड का वो है एक्स की पावर सी, ये है colour blindness का जीन। तो ये एक Normal फीमेल होगी, ये एक Carrier फीमेल होगी, मतलब ये खुद कलर ब्लाइंड नहीं है लेकिन इस एलील को आगे पास ऑन करेगी। ये एक अफेक्टेड फीमेल होगी, ये एक अफेक्टेड मेल होगा। और मेल अफेक्टेड क्यों हुआ? क्योंकि हेमिजाइगस कंडीशन बनी। और ये एक Normal मेल होगा। ओके, अब इनका ट्रांसमिशन कैसे होता है? तो जहां तक बात है ट्रांसमिशन की, तो transmission X linked recessive disorder हो या एक्स लिंक्ड हो, उनमें जो सबसे फेमस टाइप है वो है क्रिस क्रॉस। क्रिस क्रॉस में क्या होता है कि मदर से ये डिजीज जाती है सन में और फादर से ये डिजीज जाती है डॉटर के अंदर। इस तरीके के पैटर्न को हम बोलते हैं क्रिस क्रॉस। एक और पैटर्न होता है नॉन क्रिस क्रॉस। तो नॉन क्रिस क्रॉस में क्या होता है, इसमें मदर से जाएगी डॉटर और डॉटर से जाएगा, सॉरी डॉटर से कह रहा हूं मैं, फादर से जाएगा सन में। नॉन क्रिस क्रॉस पैटर्न को कौन फॉलो करता है? देखो फादर से सन वाला अगर मैं ध्यान से देखोगे तो अगर फादर एक्स वाई कंडीशन है तो फादर से सन में वाई क्रोमोसोम जाता है, तो वाई लिंक्ड डिजीज जो होगी वो ज्यादातर नॉन क्रिस क्रॉस पैटर्न को फॉलो करते हैं। ओके, चलिए क्वेश्चन कर लेते हैं कुछ। सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का तरीका सिंपल सा है, पहले आप पढ़ें, वीडियो को पॉज कर लें और उसके बाद में अपना आंसर लिख लें। एक कलर ब्लाइंड वुमेन है जिसकी शादी होती है एक Normal विजन मैन के साथ में, तो उनके जो सन है वो कैसे होंगे? तो कलर ब्लाइंड वुमेन का मतलब यहाँ पे बात करी है कलर ब्लाइंड की, तो कंडीशन ये वाली बनेगी, क्रॉस हो रहा है इसका। अच्छा एक्स, आ, मैं ये मल्टीप्लाई वाला साइन नहीं लिखूंगा, कंफ्यूजन ना हो। तो बॉय के अंदर एक्स और वाई कंडीशन बनेगी, वाई क्रोमोसोम आएगा फादर से और एक्स क्रोमोसोम आएगा मदर से, और दोनों ही एक्स क्रोमोसोम पे जो जीन है वो कलर ब्लाइंड वाला है, दैट्स वाई जो ये सन है वो सारे के सारे कैसे होंगे, कलर ब्लाइंड होंगे। सिक्स्थ का आंसर बनेगा फोर्थ। या अच्छा, ये जो क्वेश्चंस हैं ये नंबरिंग ऐसे क्यों हैं, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं तो वहां से उठाए हुए हैं। आपका क्वेश्चन का आंसर अगर सही था तो कॉन्ग्रेचुलेशंस। नेक्स्ट क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं। कोई डिजीज है जो इस तरीके से रिप्रेजेंट हुई है, यानी इसके अंदर मदर से सन और फादर से डॉटर, तो ये किसको फॉलो कर रहा है? ये क्रिस क्रॉस पैटर्न को फॉलो कर रहा है। और ये पैटर्न को कौन फॉलो करते हैं? ये पैटर्न को फॉलो करते हैं एक्स लिंक्ड डिजीज। तो हमें ढूंढना है ऑप्शंस में से कौन सा एक्स लिंक्ड डिजीज है। Haemophilia एक्स लिंक्ड है, वेरी गुड। थैलेसीमिया ऑटोसोमल है। थैलेसीमिया के ऊपर हम एक और वीडियो बनाएंगे तो वो आपको चैनल पे मिल जाएगी, आपको बस सर्च करना है thalassemia Amit Jakhar. Phenylketonuria जो है वो भी एक ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है। Sickle cell anaemia is also a autosomal recessive disorder. Phenylketonuria और सिकल सेल एनीमिया दोनों पे वीडियो हैं। तो आंसर कौन सा जाएगा? X linked haemophilia. Next question, जितनी स्पीड से मैं कर रहा हूं उतनी ही स्पीड से आपको एग्जाम में ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आने हैं, तभी आपके मार्क्स अच्छे आएंगे, तभी आपका पेपर क्लियर होने के चांसेस सबसे ज्यादा होंगे। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, ए Normal विजन मैन है जिसका फादर जो है वो कलर ब्लाइंड है। ये जो मैन है ये शादी करता है एक विमेन के साथ में जिसका फादर भी कलर ब्लाइंड था।
They have their first children as daughter, उनकी फर्स्ट चिल्ड्रन क्या हुई, डॉटर हुई। और कितने चांसेस हैं उनके इस बच्चे के कलर ब्लाइंड होने के? तो हम कंडीशन देख लेते हैं एक बार के लिए। भाई एक Normal विजन मैन है, Normal मैन कुछ ऐसा नजर आएगा जिसका फादर कलर, कलर ब्लाइंड है, तो फादर कलर ब्लाइंड ऐसा होगा। तो भाई मैन में तो वाई क्रोमोसोम फादर से आया तो मैन तो Normal हो गया। मदर देख लेते हैं, मदर में फादर कैसा है, कलर ब्लाइंड है, तो फादर ऐसा। एक एक्स क्रोमोसोम डॉटर में आएगा इससे, दूसरा आएगा उसकी मदर से। मदर के बारे में कुछ बोल नहीं रखा तो हम उसे Normal लेके चलेंगे। तो कंडीशन कैसी बन गई कि ये जो मैन है वो तो Normal है और ये जो फीमेल है जिसके साथ में वो शादी कर रहा है, ये जो विमेन है, ये Carrier है। अब इनकी होती है डॉटर, ये डॉटर मतलब एक्स एक्स, तो एक एक्स यहाँ से आएगा जो कि Normal होगा और एक एक्स यहाँ से आ सकता है ये वाला और एक आ सकता है ये वाला। तो ये वाला आता है तो भी ये अफेक्टेड नहीं हुई, Carrier बनी, और अगर ये वाला क्रोमोसोम आता है तो भी ये क्या हुई, Normal हुई। तो कलर ब्लाइंड तो नहीं होगी, या तो Carrier होगी या Normal होगी। तो zero percent is the answer. Next question, a man whose father was colour blind marries a woman who had a colour blind mother and normal father. एक मैन है जिसका फादर कलर ब्लाइंड था, तो भाई फादर कलर ब्लाइंड हम देख लेते हैं, X Y, father colour blind हम देख लेते हैं। तो मैन के अंदर क्या आया, फादर से वाई क्रोमोसोम आया, तो ये Normal मैन होगा। ये मैरी करता है एक विमेन जिसकी मदर कलर ब्लाइंड थी, एक विमेन जिसकी मदर कलर ब्लाइंड यानी ऐसी वाली कंडीशन, और Normal फादर यानी ऐसी वाली कंडीशन। तो मदर से एक एक्स क्रोमोसोम आया होगा इसके पास में और ये क्या हो गई होगी, Carrier हो गई। देखो आप इसको यहाँ भी लिख सकते हैं, ऐसी कोई वो वाली बात नहीं है। तो ये Carrier है और ये क्या है, Normal है। What percentage of male children of this couple will be colour blind, कितने परसेंटेज में मेल चिल्ड्रन इस कपल के कलर ब्लाइंड होंगे? तो मेल चिल्ड्रन यानी एक्स वाई, वाई किससे आएगा, फादर से, और एक्स किससे आएगा, मदर से आएगा। तो मदर से एक बार ये वाला आ सकता है और एक बार Normal वाला आ सकता है। तो एक बच्चा तो ये वाला हो सकता है और एक बच्चा ये वाला हो सकता है, यानी फिफ्टी परसेंट। ये टोटल दो हैं जिनमें से एक जो है वो कलर ब्लाइंड होगा, तो fifty percent is the correct answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये है इस वीडियो का last question, haemophilic gene does not transfer from. Haemophilic gene कहां से कहां ट्रांसफर नहीं होता? तो फादर से सन पहला ऑप्शन बोल रहा है, दूसरा ऑप्शन बोल रहा है हीमोफिलिक मदर टू सन। देखिए मदर से सन क्रिस क्रॉस पैटर्न होता है। Haemophilic father to daughter, father से डॉटर क्रिस क्रॉस पैटर्न होता है because haemophilic is a X linked. Haemophilic mother to son and daughter, haemophilic mother to son तो जाएगा ही जाएगा और डॉटर में भी जा सकता है जीन, क्योंकि अगर मान लीजिए हीमोफिलिक मदर है ऐसे तो डॉटर में एक एक्स क्रोमोसोम तो जाएगा ही ना मदर से हीमोफिलिक वाला, तो ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, बचता है ये फादर से son, non criss cross pattern है और वाई क्रोमोसोम लिंक्ड डिसऑर्डर्स ज़्यादातर इस पैटर्न को फॉलो करते हैं। ये सारे के सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं। कमेंट सेक्शन में बताइए कि कितने के आंसर आपके करेक्ट थे और ईमानदारी से कमेंट सेक्शन में आंसर देना। इस वीडियो में अभी के लिए इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। Thank you so much. Subscribe कर सकते हैं आप चैनल को।